Welcome everyone, आज के इस नए वीडियो के अंतर्गत मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जब भी आप दिन में पहली बार yono SBI का एप्लीकेशन ओपन करते हैं, क्या आपके भी मोबाइल स्क्रीन पर इस प्रकार का पॉपअप रिमाइंड के रूप में शो हो रहा है, जिसमें कि लिखा आ रहा हो your internet banking login password will expire on 12 April 2024। और इसी के साथ क्या आपको ये भी लिखा आ रहा है your internet banking profile password will expire on thirteenth April 2024। यहाँ पर आपके और मेरे Login Password का Expire डेट आगे पीछे हो सकता है गाइज। SBI आपके इंटरनेट बैंकिंग का Login Password और Profile Password समय समय पर चेंज करने के लिए बोलती है गाइज, ताकि आपके अकाउंट के साथ प्राइवेसी बनी रहे। यदि आप अपने इंटरनेट बैंकिंग का Login Password और Profile Password दिए गए Expire डेट के अंतर्गत नहीं करते हैं तो आपके yono SBI application में लॉगिन करने में समस्या आ जाएगी गाइज। तो चलिए इस समस्या का सॉल्यूशन करते हैं गाइज। इसके लिए यहाँ पर आपको चेंज नाउ ऑप्शन को चूज करना है और यदि आपको बाद में करना हो तो रिमाइंड मी लेटर करके लॉगिन हो जाना है। अब भी चेंज करने के लिए चेंज नाउ का ऑप्शन चूज कर लिया है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें कि हमें रीसेट internet banking password वाले ऑप्शन को चूज कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर लिखा देख पाएंगे internet banking profile password. Guys बता दूं, यदि आपको इंटरनेट बैंकिंग का सिर्फ Login Password Expire हुआ है तो आप यहां पर अपना इंटरनेट बैंकिंग का Profile Password एंटर करके आसानी से अपना Login Password चेंज कर सकते थे, बट यहां पर हमारा Login Password और Profile Password दोनों Expire होने वाला है, इसीलिए मैं यहाँ पर सबसे पहले Profile Password चेंज करूंगा, फिर Login Password भी चेंज करूंगा। गाइस Profile Password चेंज करने के लिए सिंपली आपको फॉरगॉट Profile Password वाले ऑप्शन को चूज करना है। फिर आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं दो टाइप से आप Profile Password को चेंज कर सकते हैं। एक तो यदि आप जब yono SBI रजिस्टर्ड कर रहे थे उसमें जो आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन और उसका आंसर दिया था, उस सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर को दे करके आप Profile Password को चेंज कर सकते हैं। अन्यथा आप एटीएम कार्ड का नंबर और एटीएम पिन दे करके आप Profile Password को चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एटीएम कार्ड का नंबर और एटीएम पिन दे करके Profile Password रीसेट करने वाला हूँ गाइज। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने एटीएम कार्ड का नंबर और एटीएम पिन भी एंटर कर चुका हूँ। मैं यहाँ पर उसके बाद सबमिट ऑप्शन चूज करने वाला हूँ।
यहाँ पर बैक हो गया है गाइस। यदि आपके साथ भी इस प्रकार का प्रॉब्लम आया हो तो आप पुनः एक बार यहाँ पर yono SBI में लॉगिन हो जाएंगे। इसके लिए यहाँ पर आपको yono SBI का एम पिन एंटर कर लेना है। लॉगिन होने के बाद लेफ्ट साइड में ऊपर कॉर्नर पर थ्री लाइन को टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्विस रिक्वेस्ट में आ जाना है और फिर सेटिंग्स वाले ऑप्शन को चूज करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स ऑप्शन चूज करेंगे पुनः उसी इंटरफेस पर आ जाएंगे और यहाँ पर पुनः रीसेट internet banking password वाले ऑप्शन को चूज करना है। फिर forgot profile password option choose करना है और यहाँ पर एटीएम कार्ड का नंबर और एटीएम का पिन एंटर करके सबमिट ऑप्शन चूज करना है। यहाँ पर Profile Password सेट करने के लिए कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है जिसका पालन करना आवश्यक है गाइज। Profile Password सेट करते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि कम से कम जो पासवर्ड बना रहे हैं वो एट कैरेक्टर का होना चाहिए। कुछ अल्फ़ाबेट जिसमें कि कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर प्लस कुछ संख्या और स्पेशल कैरेक्टर का भी पासवर्ड होना चाहिए। तो इसी प्रकार का पासवर्ड हमें सेट करना है जिसमें ये सभी चीज़ें सम्मिलित हो गई। आपको भी इसी प्रकार का एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और enter your new profile password और re enter your new profile password में दोनों में वही पासवर्ड एंटर कर लेना है और फिर कंफर्म ऑप्शन चूज करना है। जैसे ही आप कंफर्म ऑप्शन चूज करेंगे आपकी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, जिसे एंटर ओटीपी वाले बॉक्स में टाइप करने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन चूज कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट ऑप्शन चूज करेंगे आपका Profile Password सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर मैसेज भी देख सकते हैं। Profile Password रीसेट करने के बाद हमें Login Password रीसेट करने की आवश्यकता होगी। इसके लिए आपको पुनः yono SBI ऐप में लॉगिन हो जाना है और इस इंटरफेस तक आना है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था। फिर यहाँ पर रीसेट internet banking password वाला ऑप्शन चूज करने के बाद आप यहाँ पर internet banking Profile Password जो कि हमने अभी बनाया है गाइज, उसी internet banking Profile Password को यहाँ पर एंटर कर देना है और फिर सबमिट ऑप्शन चूज कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इंटरनेट बैंकिंग का Profile Password एंटर कर लिया है और अब मैं सबमिट ऑप्शन चूज करने वाला हूँ। जैसे ही आप सबमिट ऑप्शन चूज करेंगे यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग का Login Password रीसेट करने के लिए बोला जाएगा, जहाँ पर यहाँ भी इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है।
इस इंस्ट्रक्शन के अनुसार भी आपको जो इंटरनेट बैंकिंग का Login Password क्रिएट करना है वो कम से कम एट कैरेक्टर का होना चाहिए और 20 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए गाइस। और इस पासवर्ड में इंग्लिश अल्फ़ाबेट का कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, कुछ संख्या और स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए। तो इसी तरह का आपको भी एक स्ट्रॉन्ग Login Password क्रिएट कर लेना है और उसे enter your new internet banking password वाले बॉक्स में एक बार एंटर कर लेना है। फिर निचले बॉक्स में भी उसी पासवर्ड को एंटर कर देना है। फिर आपको यहाँ पर कंफर्म ऑप्शन चूज करना है। कंफर्म ऑप्शन चूज करते ही आपके अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, जिसे एंटर ओटीपी वाले बॉक्स में एंटर करने के बाद सबमिट ऑप्शन चूज करना है। और इस प्रकार से सबमिट ऑप्शन चूज करते ही इंटरनेट बैंकिंग का Login Password भी सक्सेसफुली चेंज्ड हो जाएगा गाइज। तो इस प्रकार से आप अपने इंटरनेट बैंकिंग का Login Password और Profile Password चेंज करके योनो एप्लीकेशन का कंटिन्यू बिना रुकावट का उपयोग कर सकेंगे गाइज। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक अवश्य करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। फिर मिलेंगे किसी इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।